नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel for your success में। दोस्तों, ghatna chakra current affair magazine के अगस्त दो हज़ार बाईस के संस्करण के टॉप हंड्रेड MCQs की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले अगर आपने हमारे जनवरी से लेकर जुलाई दो हज़ार बाईस के संस्करण के सार संग्रह MCQs और मास्टर वीडियो या फिर टॉपिक वाइज वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो उस आई बटन पर क्लिक करके आप उन सभी वीडियो की प्लेलिस्ट को जाके देख सकते हैं। इस वीडियो में हम अगस्त दो हज़ार बाईस के हंड्रेड MCQs पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो में जो पॉइंट्स हम कवर कर रहे हैं उसके अंदर अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य होगा, राष्ट्रीय परिदृश्य, खेल जगत, पुरस्कार एवं सम्मान, आर्थिक सूचकांक, वैश्विक सूचकांक, अंतरिक्ष कार्यक्रम, संयुक्त युद्ध अभ्यास, नियुक्तियां, चर्चित पुस्तकें एवं लेखक, महत्वपूर्ण दिवस एवं थीम। इसके अलावा जो भी महत्वपूर्ण योजना शुरू की गई इस पूरे माह में उसको हम देखेंगे। हमारा जो वीडियो रहेगा यह एक जून दो हज़ार बाईस से लेकर छह जुलाई दो हज़ार बाईस का current affairs इस वीडियो में कवर रहेगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने लेह में माई पैड my right कार्यक्रम को शुरू किया है? माई पैड my right, तो इस कार्यक्रम को शुरू किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा, नाबार्ड। आप अपना आंसर साथ में गेस करके साथ में चैट बॉक्स में दे सकते हैं। नाबार्ड यानी कि National Bank for Agricultural and Rural Development के अध्यक्ष डॉक्टर जी are Chintala हैं, जिन्होंने लेह में my pad my right programme launch किया है। डॉक्टर जी are Chintala ने विभिन्न आयु वर्ग की महिलाओं की मांगों के अनुरूप सैनिटरी पैड्स बनाने के लिए मशीनरी को अपग्रेड करने के लिए एक लाख और स्वीकृत करने की घोषणा की है। नाबार्ड, जिसका गठन बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को किया गया था, इसका मुख्यालय मुंबई में है। नाबार्ड के अध्यक्ष हैं गोविंद राजुलू चिंताला, यानी कि जी are Chintala उनका पूरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित आई I F A दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? Best film awards in I I F A twenty twenty two. Right answer इसका है ऑप्शन ए, शेरशाह फिल्म को दिया गया यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी यानी कि आई I F A ने अबू धाबी में आयोजित किया गया था इस कार्यक्रम को। सिद्धार्थ मल्होत्रा की शेरशाह इस साल पुरस्कारों में अपना दबदबा बना कर रखा था। इस कार्यक्रम में फिल्म ने पांच श्रेणियों में पुरस्कार प्राप्त किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी आई I F A से रिलेटेड है, जिसके अंदर की सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे दिया गया था? सर्वश्रेष्ठ फिल्म दी गई है शेरशाह और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड यानी कि बेस्ट एक्टर अवार्ड दिया गया है। राइट आंसर इसका है option B, Vicky Kaushal. Vicky Kaushal को फिल्म सरदार ऊधम सिंह के लिए दिया गया है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड। इसके अलावा स्क्रीन पर आपके पूरी लिस्ट दे रखी है अवार्ड्स की, जिसके अंदर आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता हैं विकी कौशल सरदार ऊधम फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला हैं कृति सैनन। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है विष्णुवर्धन, जो कि शेरशाह फिल्म के निर्देशक हैं। सर्वश्रेष्ठ फिल्म है शेरशाह। इसके अलावा जो भी अन्य अवार्ड्स हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर, इसका आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस दो हज़ार बाईस कब मनाया गया है? World food safety day twenty twenty two कब मनाया गया हाल ही में? तो आंसर इसका राइट है ऑप्शन ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। सात जून दो हज़ार बाईस को मनाया गया है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी world food safety day. Important fact देखते हैं। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार हर साल सात जून को विश्व स्तर पर यह मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम इसकी रखी गई है सुरक्षित भोजन बेहतर स्वास्थ्य। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को की गई थी। थीम आपको याद रखनी है सुरक्षित भोजन, सेफ्टी फूड होगा यहाँ पर, बेटर हेल्थ होगी हमारी, ये इसका थीम रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने खिलाड़ियों के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की है? उस राज्य सरकार का क्या नाम है? आंसर राइट हो जाएगा ऑप्शन सी, राजस्थान सरकार के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं सी एम अशोक गहलोत, जिन्होंने की राज्य सरकार के खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड देने की घोषणा की गई है। उन्होंने यह जयपुर के राजस्थान के सवाई मानसिंह स्टेडियम में उद्घाटन और खिलाड़ी पुरस्कार समारोह को संबोधित करते हुए यह घोषणा की थी। उन्होंने यह भी बताया कि राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस से शुरू होंगे, जिसमें सभी उम्र के सत्ताईस लाख से अधिक खिलाड़ी भाग ले सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे पुराना साहित्यिक पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार कितनी भाषाओं के लेखकों को दिया जाता है? ज्ञानपीठ अवार्ड। आंसर राइट है ऑप्शन डी, बाईस भाषाओं में दिया जाता है, बाईस लैंग्वेजेस में दिया जाता है यहाँ पर ये ज्ञानपीठ पुरस्कार। भारतीय संविधान की आठ अनुसूचियों में बारह भाषाएं, जिसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इन सभी भाषाओं को, इन सभी भाषाओं में यह अवार्ड दिया जाता है ज्ञानपीठ अवार्ड। और हाल ही में जो लेटेस्ट जो दो अवार्ड दिए गए थे दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस एक साथ दिया गया था। दो हज़ार बीस का दिया गया नीलमणि फूकन असमी लैंग्वेज के लिए और दो हज़ार इक्कीस का दिया गया था दामोदर मौजो को कोंकणी भाषा के लिए। इसके अलावा आपको इसमें एक दो चीज़ और इंपॉर्टेंट याद रखनी कि सबसे पहला ज्ञानपीठ अवार्ड किसे दिया गया था? तो उन्नीस सौ पैंसठ में सबसे पहले ज्ञानपीठ अवार्ड जी शंकरा कुरुप को दिया गया था मलयालम भाषा के लिए। और पहली महिला जो ज्ञानपीठ अवार्ड प्राप्त करने वाली बनी थी आशा पूर्णा देवी, और जो कि बंगाली थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार बाईस के पहले स्थान पर कौन सा देश है? एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स twenty twenty two, इसमें पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, डेनमार्क। दो हज़ार बाईस पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक यानी ई पी आई येल और कोलंबिया विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं द्वारा एक सौ अस्सी देशों में से यह बनाया जाता है। भारत अंतिम स्थान पर आया है इस सूचकांक में। डेनमार्क दुनिया के सबसे स्थायी देश के रूप में पहले स्थान पर आया है यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट दो हज़ार बाईस का आयोजन किया गया था? X Khan quest, answer right है ऑप्शन डी मंगोलिया। भारतीय सेना एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट दो हज़ार बाईस में भाग ली, जहां सोलह अन्य देशों ने भी मंगोलिया में भाग लिया था। इसका आयोजन मंगोलिया में किया गया था। भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व लद्दाख स्काउट्स के एक दल द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी चौथे फोर्थ राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक यानी कि यह चौथा फूड सेफ्टी सिक्योरिटी इंडेक्स था, इसमें पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? तो आंसर राइट इसका है ऑप्शन ए तमिलनाडु पहले स्थान पर रहा है राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जो चौथा संस्करण था। इंपॉर्टेंट आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, तमिलनाडु यहाँ पर पहले स्थान पर है, गुजरात दूसरे स्थान पर है और तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मिताली राज ने संन्यास की घोषणा की है, उनका संबंध किस खेल से है? मिताली राज, आंसर राइट है option C cricket. Jodhpur Rajasthan की रहने वाली राजस्थान भारतीय महिला क्रिकेट की कप्तान मिताली राज, जिन्होंने उनचालीस वर्ष की आयु में उनतालीस वर्ष की आयु में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। इससे पहले उन्होंने सितंबर दो हज़ार उन्नीस में टी ट्वेंटी से संन्यास ले लिया था और एक दिवसीय और टेस्ट मैच अभी खेल रही थी वो, और उन्होंने हाल ही में अब संन्यास घोषणा कर दी है। उन्होंने तीनों प्रारूपों में कुल दस हज़ार आठ सौ अड़सठ रन बनाए हैं और महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वकालिक प्रमुख रन स्कोरर बन गई हैं, पहले स्थान पर हैं पूरे विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति चुनाव दो हज़ार बाईस कब होंगे? आंसर राइट इसका है अठारह जुलाई दो हज़ार बाईस को भारत के राष्ट्रपति चुनाव दो हज़ार बाईस का आयोजन किया जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त हैं राजीव कुमार, जिन्होंने की घोषणा की है कि भारत का अगला राष्ट्रपति चुनने के लिए चुनाव अठारह जुलाई को होंगे और परिणाम इक्कीस जुलाई को घोषित किया जाएगा। रामनाथ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल चौबीस जुलाई को समाप्त हो रहा है। दो हज़ार सत्रह में रामनाथ कोविंद को पैंसठ फीसदी से अधिक वोट मिलने पर वो राष्ट्रपति चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने पैरा विश्व कप में स्वर्ण पदक जीतने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? पैरा वर्ल्ड कप में गोल्ड जीतने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? आंसर राइट है option C Avani Lekhara. Screen पर इनका फोटो देख सकते हैं, Avani Lekhara. Tokyo para Olympic में विजेता हैं अवनी लेखारा। उन्होंने फ्रांस के चेटा रॉक्स में पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में महिलाओं की दस metre air rifle standing H H one में दो सौ पचास पॉइंट छह के विश्व रिकॉर्ड स्कोर के साथ स्वर्ण पदक जीता है उन्होंने। बीस वर्षीय निशानेबाज ने पेरिस में दो हज़ार चौबीस पैरा ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई के लिए अपना दो सौ उनचास पॉइंट छह का विश्व रिकॉर्ड भी उन्होंने तोड़ दिया। इसके साथ ही दो हज़ार चौबीस में होने वाले जो पैरा ओलंपिक होंगे पेरिस में, उसके लिए भी क्वालिफाई उन्होंने कर लिया है साथ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन कब लॉन्च होगा? India first manned space mission ये कब लॉन्च होने वाला है? आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर बी, दो हज़ार तेईस में, गगनयान मिशन। अंतरिक्ष और पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जिनके अनुसार दो हज़ार तेईस में पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान और और साथ ही पहला मानव महासागर मिशन लॉन्च करने का अनूठा गौरव प्राप्त करेगा भारत दो हज़ार तेईस में। अंतरिक्ष और महासागर मानव मिशन दोनों के लिए परीक्षण एक उन्नत चरण में विकसित हुआ है और यह उल्लेखनीय है उपलब्धि दो हज़ार तेईस की दूसरी छमाही में नई दिल्ली में विश्व महासागर दिवस उत्सव में प्रदर्शित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे विशेष बांग्ला अकादमी अवार्ड दिया गया? स्पेशल बांग्ला एकेडमी अवार्ड किसको दिया गया हाल ही में? तो आंसर इसका राइट है ऑप्शन ए, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को उनके अथक साहित्यिक खोज के लिए बांग्ला अकादमी पुरस्कार मिला है। इस वर्ष साहित्य अकादमी द्वारा शुरू किया गया पुरस्कार बनर्जी को उनकी पुस्तक कविता बिटान के लिए दिया गया। उनकी पुस्त, उनकी एक पुस्तक है, उनका नाम है कविता बिटान। ये किताब पश्चिम बंगाल के सर्वश्रेष्ठ लेखकों को श्रद्धांजलि देती है। साल दो हज़ार बीस के कोलकाता पुस्तक मेले में ममता बनर्जी की कविता बिटान को लॉन्च किया गया था। पुस्तक में टी एम सी सुप्रीमो द्वारा लिखित नौ सौ छियालीस कविता हैं इस पुस्तक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा राज्य ड्रोन नीति को मंजूरी प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? ड्रोन पॉलिसी को यहाँ पर अप्रूव किया है किस राज्य ने? आंसर इसका राइट है ऑप्शन ए, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश सरकार ने एक ड्रोन नीति को मंजूरी दे दी है क्योंकि वह पहाड़ी राज्य में विभिन्न सार्वजनिक सेवाओं के लिए ड्रोन और इसी तरह की तकनीक के उपयोग को सक्षम करना चाहती है। मुख्यमंत्री वहां के हैं जयराम ठाकुर, जिन्होंने हिमाचल प्रदेश ड्रोन नीति दो हज़ार बाईस को मंजूरी दे दी है। नीति में governance and reform using drones की नींव पर निर्मित एक समग्र ड्रोन इकोसिस्टम बनाने की परिकल्पना की गई है और ऐसी ड्रोन नीति बनाने वाला, उसको अप्रूव करने वाला देश का पहला राज्य बन चुका है हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जानवरों के लिए भारत का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च हुआ है, उसका क्या नाम है? कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो कि जानवरों के लिए लॉन्च किया गया है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, एनाकोवैक्स। एनाकोवैक्स। कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर ने हरियाणा स्थित I C A R National Research Centre on Equine के अंदर यहाँ पर कोविड नाइन्टीन वैक्सीन एनोवैक्स को लॉन्च किया, जो कि पहला घरेलू है, जानवरों के लिए विकसित किया गया है, एनाकोवैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मनरेगा योजना के लिए लोकपाल किसे नियुक्त किया गया है? मनरेगा लोकपाल, जिसको इंग्लिश में ऑम्बुड्समैन कहते हैं लोकपाल को। राइट आंसर यहाँ पर है option A, N K Ojha.
एन जे ओझा को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत दो साल के लिए लोकपाल उनको नियुक्त किया गया है। ओझा के पास मनरेगा कर्मचारी द्वारा लगाए गए आरोपों की जांच करने, उन पर विचार करने, शिकायत प्राप्त होने के तीस दिनों के भीतर जो भी इनके इसमें इस शिकायत को पूरा करना होगा। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम दो हज़ार पाँच या नरेगा, जिसे बाद में दो हज़ार नौ में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना या मनरेगा रूप में इसको बदल दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंकटाड यानी कि U N C T A D, इस पूरा नाम इसका है, फुल फॉर्म इसकी बात बताएंगे आपको, आ, कि विश्व निवेश रिपोर्ट दो हज़ार बाईस में भारत को क्या स्थान मिला है। विश्व निवेश रिपोर्ट, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट में आंसर इसमें है भारत को सातवां स्थान मिला है। U N C T A D यानी कि व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, इसके अनुसार देश में एफ डी I प्रवाह में गिरावट के बावजूद पिछले कैलेंडर वर्ष दो हज़ार इक्कीस में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफ डी I के शीर्ष प्राप्तकर्ताओं में भारत एक स्थान की छलांग लगाकर सातवें स्थान पर भारत पहुंच गया है इसमें, यानी गत वर्ष भारत आठवें स्थान पर था, एक छलांग एक स्थान ऊपर आ चुका है सातवें स्थान पर। अब पहले स्थान पर है संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसने कि तीन सौ सड़सठ बिलियन डॉलर्स यहाँ पर एफ डी I प्राप्त किया है। दूसरे स्थान पर चीन है एक सौ इक्यासी बिलियन डॉलर्स, तीसरे स्थान पर हांगकांग एक सौ इकतालीस billion dollars. Next question, हाल ही में किस देश ने चांद का दुनिया का सबसे विस्तृत नक्शा जारी किया है? World most detailed vision of moon किसने भेजा है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, चीन। चीन ने चंद्रमा का एक नया भूवैज्ञानिक नक्शा जारी किया है, जो यह बताता है कि अब तक का सबसे विस्तृत विवरण है, जो दो हज़ार बीस में अमेरिका द्वारा मैप की गई तुलना में चंद्र सतह का और भी बारीक विवरण इसमें दिखा रहा है। चीन के द्वारा इसको जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण का विजेता कौन बना है? राइट आंसर इसका है ऑप्शन बी, हरियाणा। मेजबान हरियाणा ने अंतिम दिन यहां पर बावन स्वर्ण पदकों के साथ खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार इक्कीस का खिताब उन्होंने जीत लिया है। उनतालीस रजत पदक, छियालीस कांस्य पदक जीते, जिसमें उनका कुल पदक जो रहा था एक सौ सैंतीस पदक इसमें रहे। ये किसी भी राज्य के द्वारा जीते गए अब तक के सबसे अधिक पदक रहे थे, एक सौ सैंतीस पदक, जिसमें बावन स्वर्ण पदक थे इसमें। इस बीच इसमें महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर आया है, तीसरे स्थान पर है कर्नाटक। उसका आयोजन भी हरियाणा में किया गया था इस बार, हरियाणा के हरियाणा में पंचकुला में। अब यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर, जो पहला खेलो इंडिया यूथ गेम्स दिल्ली में हुआ था, विजेता इसमें हरियाणा रहा था। दूसरा पुणे महाराष्ट्र में हुआ था और इसका विजेता रहा था महाराष्ट्र। तीसरा गुवाहाटी आसाम में दो हज़ार बीस में, इसका विजेता भी महाराष्ट्र, लगातार दो वर्ष चैंपियन रहा है महाराष्ट्र। और जो चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हुआ है पंचकुला हरियाणा में, इसके अंदर भी विजेता रहा है हरियाणा। तो और जो पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स होगा वह भोपाल मध्य प्रदेश में दो हज़ार बाईस, जो कि अंत में नवंबर दिसंबर में इसका आयोजन होगा।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के चौहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? Seventy fourth chess grand master of India. Answer right है option D, Kishore Rahul Srivastava. Telangana के राहुल श्रीवास्तव पी भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं, जिन्होंने इटली में नवे कैटोलिका शतरंज महोत्सव दो हज़ार बाईस के दौरान लाइव फीडे रेटिंग में पच्चीस सौ की पॉइंट्स की जो बाधा तोड़कर खिताब हासिल किया है। तो चौहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं राहुल श्रीवास्तव पी। इससे पहले भारत के तिहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर थे भरत सुब्रमण्यम, बहत्तरवें हैं मित्रबा गुहा, इकहत्तरवें हैं संकल्प गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श कहां पर आयोजित किया गया है? आंसर राइट है option B, Brussels. Brussels Belgium में पहली बार भारत यूरोपीय संघ यानी ई यू सुरक्षा और रक्षा परामर्श आयोजित किया गया। जुलाई दो हज़ार बीस में भारत यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन के लिए लिए गए निर्णय के अनुसार परामर्श आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नीरज चोपड़ा ने, जो कि टोक्यो ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता हैं नीरज चोपड़ा, जिन्होंने कि कितने मीटर का भाला फेंक कर एक राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया हाल ही में? आंसर इसका राइट है ऑप्शन बी, नवासी पॉइंट तीन ज़ीरो मीटर, नवासी पॉइंट तीन जीरो मीटर का भाला फेंक कर उन्होंने राष्ट्रीय रिकॉर्ड दर्ज किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, भारत के भाला फेंक खिलाड़ी जेवलिन थ्रो प्लेयर हैं नीरज चोपड़ा, जिन्होंने फिनलैंड में पावो नूरमी खेलों में नवासी पॉइंट तीन ज़ीरो मीटर की दूरी पर भाला फेंककर एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। चोपड़ा इससे पहले का उनका पहला जो राष्ट्रीय रिकॉर्ड था वो अट्ठासी पॉइंट जीरो सात मीटर था। इससे पहले उन्होंने सात अगस्त दो हज़ार इक्कीस को सतासी पॉइंट पाँच आठ मीटर के थ्रो के साथ टोक्यो ओलंपिक का स्वर्ण पदक जीता था। और नीरज चोपड़ा एथलेटिक्स में भारत के पहले ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता हैं और ओलंपिक में केवल दूसरे व्यक्तिगत स्वर्ण पदक विजेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक दो हज़ार बाईस में पहले स्थान पर कौन सा देश है? World competitiveness index twenty twenty two. Answer right है इसमें ऑप्शन ए, डेनमार्क। विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक दो हज़ार बाईस में भारत ने एशियाई अर्थव्यवस्थाओं में सबसे तेज वृद्धि देखी है, जिसमें उन्होंने तैंतालीसवें से सैंतीसवें स्थान की छलांग लगाई है। इसमें भारत आ गया है सैंतीसवें स्थान पर। वैश्विक अध्ययन में से पता चला है कि जो डेनमार्क है वो पिछले साल तीसरे स्थान से तिरसठ देशों की सूची में शीर्ष पर पहुंच गया है, जब जबकि सिंगापुर तीसरे स्थान पर आ गया। यानी कि डेनमार्क तो आया पहले स्थान पर और भारत यहाँ पर आ चुका है सैंतीसवें स्थान पर। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक दो हज़ार बाईस में भारत को कौन सा स्थान मिला है? पहले स्थान पर डेनमार्क है, हमने देखा है, और भारत का स्थान रहा है सैंतीसवां, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन से देश ने नाटो शिखर सम्मेलन में पहली बार भाग लेने का फैसला लिया है? आंसर राइट है option C, option D right होगा इसका, जापान। नाटो शिखर सम्मेलन में पहली बार भाग लेने का फैसला लिया है जापान के द्वारा। जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने मैड्रिड में इस महीने होने वाले नाटो शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे, जो ट्रांसअटलांटिक गठबंधन की शीर्ष बैठक में शामिल होने वाले देश के पहले नेता भी बन जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने पृथ्वी टू बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, इसकी रेंज कितने किलोमीटर है? Prithvi two ballistic missile. Answer right है ऑप्शन बी, तीन सौ पचास किलोमीटर, तीन सौ पचास किलोमीटर इसकी रेंज है पृथ्वी टू बैलिस्टिक मिसाइल। भारत ने ओडिशा के चांदीपुर में एक एकीकृत परीक्षण रेंज से short range ballistic missile Prithvi two का परीक्षण लॉन्च किया। यह मिसाइल प्रणाली उच्च स्तर की सटीकता के साथ लक्ष्य को भेदने में सक्षम है। यह लिक्विड प्रोपलेशन ट्विन इंजन द्वारा संचालित है। इसकी रेंज तीन सौ पचास किलोमीटर की है और एक टन पेलोड इसमें ले जा सकते हैं। पृथ्वी वन की रेंज एक सौ पचास किलोमीटर है, जो एक हज़ार किलोग्राम पेलोड ले जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जी एस टी काउंसिल की सैंतालीसवीं बैठक का आयोजन कहां पर किया गया है? जी एस टी काउंसिल की forty seventh meeting. Answer right है इसका option C, Srinagar. Next question, हाल ही में राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? राजस्थान उच्च न्यायालय के। आंसर राइट इसका हो जाएगा option B, justice Shinde Sambhaji Shivaji बन गए हैं राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बॉम्बे उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति अमजद अहतेशम सईद होंगे, जबकि राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने हैं बॉम्बे उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति शिंदे संभाजी। गुजरात उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति रश्मिन एम छाया को अब गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर उनको लगा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को विश्व का सब सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का अवार्ड मिला है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, हमाद हवाई अड्डा, हमाद एयरपोर्ट दोहा। कतर के हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को लगातार दूसरे वर्ष विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा घोषित किया गया है। यह घोषणा फ्रांस के पेरिस में पैसेंजर टर्मिनल एक्सपो में आयोजित स्काईट्रैक्स दो हज़ार बाईस वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स में हुई है। Next question, FIFA world cup दो हज़ार बाईस की मेजबानी कतर को मिली है, जबकि दो हज़ार छब्बीस की मेजबानी किस देश को मिली है? फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस। आंसर इसका राइट है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, यानी कि अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा तीनों को ही यहाँ पर संयुक्त रूप से दिया गया है फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस की मेजबानी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, पहले इसका देख लेते हैं एक बार इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। फीफा ने घोषणा की है कि दो हज़ार छब्बीस के जो विश्व कप के जो मैच होंगे वह अमेरिका अमेरिका जिसमें ग्यारह शहरों में, मैक्सिको के तीन शहरों में और कनाडा के दो शहरों में इसका आयोजन किया जाए। कुल सोलह शहरों में आयोजन किया जाएगा फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार छब्बीस का। फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का आयोजन नवंबर दो हज़ार बाईस में कतर में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस के लिए सैंतीस सदस्यीय एथलेटिक्स टीम का नेतृत्व नीरज चोपड़ा को दिया गया है। राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस का आयोजन कहां पर होना है? आंसर इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर बी, बर्मिंघम। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने घोषणा की है कि जो आगामी राष्ट्रमंडल खेल हैं उसके सैंतीस सदस्यीय भारतीय एथलेटिक्स टीम का जो नेतृत्व करेंगे वो नीरज चोपड़ा करेंगे। टोक्यो ओलंपिक के गोल्ड मेडलिस्ट हैं। टोक्यो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता बर्मिंघम में ध्वजवाहक होंगे, क्योंकि हिमा दास और दूती चंद जैसे स्टार स्प्रिंटर्स अट्ठाईस जुलाई से आठ अगस्त तक होने वाले खेलों में अपनी जगह पक्की उन्होंने कर भी ली है। राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार अठारह का आयोजन गोल्ड कोस्ट में किया गया था, यानी जो इससे पहले जो आयोजन हुआ था राष्ट्रमंडल खेल का कॉमनवेल्थ गेम्स, उसका आयोजन गोल्ड कोस्ट में किया गया था और अब जो आयोजन इसका हो रहा है यह होगा बर्मिंघम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में योग दिवस कब मनाया गया है और उसकी थीम क्या रखी गई थी? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। आंसर राइट है ऑप्शन ए, ऑप्शन बी इक्कीस जून। इंटरनेशनल योगा डे दो हज़ार बाईस और उसकी थीम बताई गई थी वर्ष दो हज़ार पंद्रह से लेकर इक्कीस जून को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस यानी इंटरनेशनल डे ऑफ योगा के रूप में मनाया जा रहा है। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आठवां संस्करण मनाया गया था और इस वर्ष की थीम रखी गई है मानवता के लिए योग, यानी कि योग फॉर ह्यूमैनिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने सिंगल यूज प्लास्टिक्स पर कब से प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है? सिंगल यूज प्लास्टिक्स के ऊपर। आंसर है एक जुलाई दो हज़ार बाईस से सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगा दिया गया है। केंद्र सरकार द्वारा एक जुलाई दो हज़ार बाईस से सिंगल यूज प्लास्टिक्स पर बैन लगा दिया गया है। सिंगल यूज प्लास्टिक्स विशेष रूप से पॉलीस्टाइनिन और विस्तारित पॉलीस्टाइनिन से बने जो प्लास्टिक होते हैं उनको एक जुलाई दो हज़ार बाईस से पूरे देश में उत्पादन, आयात, स्टॉक, वितरण, बिक्री सभी पर इस पर रोक लगा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र में भारत की अगली स्थायी प्रतिनिधि कौन बनी है? संयुक्त राष्ट्र में भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन बनी है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, रुचिरा कंबोज।
वरिष्ठ राजनयिक हैं रुचिरा कंबोज, जो वर्तमान में भूटान में भारत की राजदूत के तौर पर कार्यरत हैं, जिनको कि अब न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि के रूप में उनको नियुक्त किया गया है, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव। वह संयुक्त राष्ट्र में भारतीय राजदूत के रूप में टी एस त्रिमूर्ति का स्थान लेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में असम ने one nation one ration card योजना लागू की है अपने असम में, और अब तक कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अब तक one nation one ration card योजना को लागू कर चुके हैं? तो आंसर इसका राइट है ऑप्शन बी छत्तीस। Assam one nation one ration card योजना लागू करने वाला छत्तीसवां राज्य बन गया है। यह राज्य और जो केंद्र शासित प्रदेश है उसमें छत्तीस नंबर पर है। इसके साथ ही अब one nation one ration card योजना सभी छत्तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सफलतापूर्वक लागू कर दी गई है, जिससे पूरे देश में अब खाद्य सुरक्षा पोर्टेबल हो गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो के द्वारा लॉन्च किए गए संचार उपग्रह का क्या नाम है? कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो इसरो ने लॉन्च किया है उसका क्या नाम है? आंसर इसका राइट है option A G sat twenty four. New Space India Limited ने direct to home D T H सेवा प्रदाता टाटा प्ले को संपूर्ण उपग्रह क्षमता को लीज पर देने के लिए अंतरिक्ष सुधारों के बाद G sat twenty four launch किया है। एन एस ई एल के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा विकसित उपग्रह को एरियन फाइव रॉकेट के द्वारा दक्षिण अमेरिका द्वारा फ्रेंच गुयाना के कोरों से इसको लॉन्च किया गया था। वर्तमान में कौन है चीफ इसरो के? वर्तमान में चीफ हैं एस सोमनाथ। अगला क्वेश्चन, हाल ही में ज्योतिर्गमय उत्सव का आयोजन कहां पर किया गया है? ज्योतिर्गमय उत्सव, आंसर राइट है ऑप्शन डी नई दिल्ली में। केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने नई दिल्ली में ज्योतिर्गमय उत्सव का यहाँ पर शुभारंभ किया है। संगीत नाटक अकादमी ने इस उत्सव का आयोजन आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में और विश्व संगीत दिवस के रूप में के अवसर पर देश भर में इसको उद्घाटन किया है इस कार्यक्रम का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, हाल ही में जारी Ookla speed test global index दो हज़ार बाईस में भारत को क्या स्थान मिला? स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स, यहाँ पर इंटरनेट की जो स्पीड है इसके ऊपर ये सूचकांक जारी किया जाता है। तो आंसर इसमें बी राइट होगा, भारत का स्थान मिला है एक सौ पंद्रहवां, एक सौ पंद्रह। नेटवर्क इंटेलिजेंस और कनेक्टिविटी इनसाइट्स प्रदाता ऊकला द्वारा जारी स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स में दिखाया कि भारत मई दो हज़ार बाईस में जो भारत की स्पीड रही थी औसतन मोबाइल डाउनलोड स्पीड जो चौदह पॉइंट दो आठ एम बी पी एस दर्ज की गई और अप्रैल दो हज़ार बाईस में चौदह पॉइंट एक नौ एम बी पी एस से थोड़ी सी ये बेहतर रही थी। इसके साथ ही देश में अपनी वैश्विक रैंकिंग में तीन पायदान उछलकर अब एक सौ पंद्रहवें स्थान पर आ गया है भारत स्पीड टेस्ट में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो हज़ार तेईस में होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश करेगा? जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो दो हज़ार तेईस में होना है। आंसर राइट है option C, Jammu Kashmir. G twenty शिखर सम्मेलन की बैठक एक प्रभावशाली समूह को दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के साथ लाता है। अगले वर्ष दो हज़ार तेईस में दो जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन किया जाएगा। भारत इस वर्ष इसकी मेजबानी करेगा दो हज़ार तेईस में। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल को पिछले साल सितंबर में ही जी ट्वेंटी के लिए भारत का शेरपा उनको नियुक्त किया गया था। भारत एक दिसंबर दो हज़ार बाईस से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा और वर्ष तेईस दो हज़ार तेईस में पहली बार जी ट्वेंटी नेताओं का शिखर सम्मेलन का आयोजन भी करेगा। इससे पहले जी ट्वेंटी की जो नवंबर दो हज़ार बाईस में होने वाली बैठक की मेजबानी बाली इंडोनेशिया करेगा। जी ट्वेंटी के नवंबर दो हज़ार बाईस में जो दो हज़ार बाईस में इसका आयोजन होना है वह बाली इंडोनेशिया में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अन्नपूर्णा चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय स्कॉलजैंग रिगजिन हैं बने हैं। यह चोटी किस देश में स्थित है? अन्नपूर्णा चोटी। राइट आंसर है ऑप्शन बी, नेपाल। बिना ऑक्सीजन की सहायता से अन्नपूर्णा चोटी जो कि आठ हज़ार इक्यानवे मीटर की चोटी है, इस पर चढ़ने वाले पहले भारत के पर्वतारोही हैं स्कॉलजैंग रिगजिन, जिनका भारत में पहुंचने पर उनका बहुत स्वागत किया गया था यहाँ पर लेह में। नेपाल में अन्नपूर्णा और लोहत्से पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है इन्होंने। इनका नाम है स्कॉलजैंग रिगजिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय जांच एजेंसी एन आई ए के महानिदेशक कौन बने हैं? National Investigation Agency. Right answer इसका है option C, Dinkar Gupta. Cabinet की नियुक्ति समिति ने पंजाब के पूर्व पुलिस महानिदेशक डी जी पी दिनकर गुप्ता को राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक के रूप में उनको नियुक्त किया गया है। एन आई ए मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके संस्थापक राधा विनोद राजू हैं। स्थापना इसकी इकतीस दिसंबर दो हज़ार आठ को की गई थी एन आई ए। तो चीफ हाल ही बनाए गए हैं दिनकर गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय फुटबॉल टीम फीफा रैंकिंग में कौन से स्थान पर आ गई है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, एक सौ चार नंबर पर आ गई है भारतीय फुटबॉल टीम फीफा रैंकिंग में। एशिया कप फुटबॉल के लिए हाल ही में क्वालिफाई करने वाली भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम को इसका फायदा यहाँ पर दिखा है। हाल ही में जारी नवीनतम फीफा रैंकिंग में दो स्थान की छलांग लगाकर एक सौ चार स्थान पर आ गई है भारतीय फुटबॉल टीम, पहले एक सौ छह पर थी। ईरान कुल तेईसवें स्थान पर है।
और ए एफ सी देशों में शीर्ष स्थान पर है, यानी जो एशियाई देश हैं उनके अंदर ईरान पहले स्थान पर है, लेकिन ऐसे वो तेईसवें स्थान पर है। बेल्जियम दूसरे से शीर्ष स्थान लेने के लिए तीन महीने बाद ब्राजील शीर्ष स्थान पर आ गया, यानी कि बेल्जियम यहाँ पर दो तीन महीने तक रहा था पहले स्थान पर, लेकिन अब वो दूसरे स्थान पर आ गया है और वर्तमान में पहले स्थान पर है फीफा रैंकिंग में ब्राजील। अगला क्वेश्चन है, जून दो हज़ार बाईस में आयोजित चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस की अध्यक्षता किस देश ने की है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, चीन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चीन द्वारा प्रायोजित पांच देशों के समूह एक आभासी शिखर सम्मेलन में उन्होंने हिस्सा लिया था। ब्रिक्स देशों के बीच आपसी सहयोग और वैश्विक पोस्ट कोविड रिकवरी के बारे में इसमें चर्चा की गई थी और इसकी थीम रखी गई थी इसकी foster high quality BRICS partnership usher in a new era for global development, ये थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नूरी रॉकेट, एक नूरी रॉकेट के उपयोग से किस देश ने अपना पहला उपग्रह लॉन्च किया है? आंसर राइट इसका है ऑप्शन ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया ने घरेलू रॉकेट का उपयोग करते हुए अपना पहला उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। यहाँ के विज्ञान मंत्रालय ने बताया कि तीन चरणों वाले इस नूरी रॉकेट ने एक दक्षिण आइलैंड पर दक्षिण कोरियाई स्पेस लॉन्च फैसिलिटी से चार सौ पैंतीस मील की लक्ष्य ऊंचाई पर एक कार्यरत परफॉर्मेंस वेरिफिकेशन उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो इसका आंसर है दक्षिण कोरिया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का कौन सा हवाई अड्डा पूर्णतः हाइड्रो और सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है? पूर्णतः हाइड्रो और सौर ऊर्जा से। आंसर राइट है ऑप्शन ए, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई दिल्ली। दिल्ली हवाई अड्डा या इस कहते हैं इसको इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इस महीने से पूरी तरह से जल और सौर ऊर्जा से चलने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है। यह कदम दो हज़ार तीस तक net zero carbon emission airport के लक्ष्य को हासिल करने के लिए उसका एक हिस्सा था यह। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग के सी ई ओ हाल ही में कौन बने हैं? नीति आयोग के सी ई ओ, आंसर राइट है ऑप्शन डी, परमेश्वरन अय्यर। पूर्व पेयजल एवं जल स्वच्छता सचिव हैं परमेश्वरन अय्यर, जिनको दो वर्ष के लिए नीति आयोग का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी उनको नियुक्त किया गया है। वह अमिताभ कांत का स्थान लेंगे, जो दो साल के कार्यकाल के लिए फरवरी दो हज़ार सोलह में इनको नीति आयोग का इनको सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया था। बाद में इनके कार्यकाल को बढ़ाते गए थे।
इससे पहले नीति आयोग के उपाध्यक्ष भी अभी हाल ही में चेंज हुए हैं, उनका नाम है सुमन के बेरी। तो उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी, अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्य कार्यकारी अधिकारी इसके बने हैं हाल ही में अब परमेश्वरन अय्यर। इंपॉर्टेंट है, काफी आपको याद रखना है, क्वेश्चन इसमें आ सकता है दोनों में से एक। नीति आयोग का पूरा नाम क्या है? उसका पूरा नाम हो जाएगा National Institution for Transforming India, NITI Aayog. Next question, हाल ही में आयोजित हुई रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस को किस टीम ने जीता है? रणजी ट्रॉफी दो हज़ार बाईस, आंसर राइट है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने साल दो हज़ार बाईस में इतिहास रच दिया क्योंकि उन्होंने क्योंकि मध्य प्रदेश ने बेंगलुरु के एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में फाइनल मुकाबले में टूर्नामेंट की सबसे मजबूत टीम थी मुंबई को छह विकेट से हराकर अपना पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है मध्य प्रदेश ने। सर्वाधिक बार रणजी ट्रॉफी किसने जीती है? मुंबई ने सर्वाधिक बार। दो हज़ार उन्नीस बीस में सौराष्ट्र ने जीता था इसको, जो पिछली बार जो हुआ था रणजी ट्रॉफी उसको जीता है सौराष्ट्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रॉ के प्रमुख, इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ है, उसके प्रमुख का कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है, उनका क्या नाम है? राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, सामंत कुमार गोयल। खुफिया एजेंसी है research and analysis wing raw, इसके सचिव के रूप में सामंत कुमार गोयल का कॉन्ट्रैक्ट केंद्र सरकार द्वारा चौबीस जून को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। Next question, global liveability index दो हज़ार बाईस में विश्व में रहने योग्य शहरों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स दो हज़ार बाईस, आंसर राइट है option D, Vienna, Austria. Economics Intelligence Unit के द्वारा दुनिया के सबसे अधिक रहने योग्य शहरों की एक रैंकिंग जारी की गई है। Intelligence Economics Intelligence Unit the eco Economist का एक सहयोगी संगठन है जो कि दुनिया भर में एक सौ तिहत्तर शहरों पर इसने रैंकिंग जारी की है। इसमें जो भारत के लिए राष्ट्र राजधानी नई दिल्ली को सर्वाधिक रहने योग्य शहरों में सूची में एक सौ बारहवां स्थान मिला है, जबकि मुंबई को एक सौ सत्रहवां स्थान दिया गया है और पहले स्थान पर है वियना, ऑस्ट्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? भारतीय ओलंपिक संघ, राइट आंसर यहाँ पर है ऑप्शन ऑप्शन इसका बी राइट हो जाएगा, अनिल खन्ना। अनिल खन्ना को भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि इंडियन ओलंपिक्स एसोसिएशन का कार्यवाहक अध्यक्ष उनको नियुक्त किया गया है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने आदेश दिया है कि जो नरेंद्र ध्रुव बत्रा भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष के रूप में अपना कार्यकाल जारी अब नहीं रख सकते हैं और अनिल खन्ना को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम ने किस भारतीय को गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है?
आंसर राइट है ऑप्शन ए विजय अमृतराज। विजय अमृतराज को अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम ने गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देते हैं, Indian tennis great Vijay Amritraj को अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ द्वारा गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड दो हज़ार इक्कीस से उनको सम्मानित किया गया है। एक खिलाड़ी, प्रमोटर और मानवतावादी के रूप में टेनिस पर उनके उत्कृष्ट प्रभाव के लिए अमृतराज को लंदन में सम्मानित किया जाएगा। वो भारत से पहले प्राप्तकर्ता होंगे इस गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड के लिए, जिन्हें टेनिस खिलाड़ियों को एक सामान्य सूची में शामिल किया गया। इससे इस सूची में ऑस्ट्रेलिया के ब्रायन टोबिन, जापान के इइची कावती और संयुक्त राज्य अमेरिका के पीची कैलमर शामिल हैं इस सूची में पहले से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहां पर अंबुबाची मेला का आयोजन किया गया है? अंबुबाची मेला, आंसर राइट है ऑप्शन सी गुवाहाटी। दो साल बाद भक्तों को यहां पर प्रसिद्ध कामाख्या मंदिर के वार्षिक अंबुबाची मेले में भाग लेने की अनुमति मिल गई है। मां कामाख्या देवालय ने मुख्य मुख्य पुजारी या बोर्ड डोलोई कबीनाथ शर्मा ने बताया कि संस्कार के लिए हिस्से के रूप में प्रवृत्ति का इस्तेमाल प्रतीकात्मक रूप से किया जा सकता है और अब मंदिर को दो साल बाद वापस खोल दिया गया है। अंबुबाची मेला जो कहाँ पर स्थित है? गुवाहाटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी राष्ट्रीय एम एस एम ई पुरस्कार दो हज़ार बाईस में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? M S M E award दो हज़ार बाईस, आंसर राइट इसका हो जाएगा ऑप्शन सी ओडिशा। सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योग यानी एम एस एम ई विभाग के द्वारा उड़ीसा सरकार को एम एस एम ई के विकास के लिए विभिन्न विकासात्मक पहलों के आधार पर उनको अवार्ड यहाँ पर दिया गया है। तो इसमें पहले स्थान पर इसमें दिया गया है उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार, और बिहार और हरियाणा यहाँ पर रहे हैं दूसरे और तीसरे स्थान पर। दूसरे स्थान पर बिहार है, तीसरे स्थान पर हरियाणा है, पहले स्थान पर उड़ीसा। अगला क्वेश्चन है, भारत के अटार्नी जनरल का क्या नाम है जिनका कार्यकाल तीन महीने के लिए और बढ़ा दिया गया? अटार्नी जनरल, ये स्क्रीन पर इनका फोटो है, आंसर आप गैस कर सकते हैं अपना। भारत के अटार्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल, जिनके कार्यकाल को तीन महीने का विस्तार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार के द्वारा नारी को नमन योजना लॉन्च की गई? नारी को नमन, आंसर राइट है ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने राज्य की जो महिलाओं या महिला यात्रियों को हिमाचल सड़क परिवहन निगम बसों में किराए में पचास प्रतिशत की रियायत प्रदान करने के लिए नारी को नमन योजना शुरू की गई है।
राज्य की पहली महिला बस चालक सीमा ठाकुर ने उन्हें कार्यक्रम स्थल पर तक राज्य परिवहन की बस में बिठाया। मुख्यमंत्री ने पंद्रह अप्रैल हिमाचल दिवस पर महिलाओं को बस किराए में पचास प्रतिशत की छूट देने की घोषणा की गई थी और इसको अब लागू कर दिया गया है। नारी को नमन योजना, हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र Indian National Centre for Space Promotion and Authority इसका कहां पर हाल ही में उद्घाटन किया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, अहमदाबाद। प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र का उद्घाटन दस जून को अहमदाबाद में किया। इस केंद्र के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अपनी मंजूरी जून दो हज़ार बीस में दी थी। इन स्पेस एक नोडल एजेंसी होगी जो अंतरिक्ष गतिविधियों और गैर सरकारी निजी संस्थाओं को अंतरिक्ष विभाग के स्वामित्व वाली सुविधाओं का प्रयोग करने तथा अंतरिक्ष गतिविधियों को अनुमति देने के लिए एक स्वतंत्र एजेंसी रहेगी इन स्पेस। इसका उद्घाटन किया गया है अहमदाबाद में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में निर्माण श्रमिकों के कौशल विकास हेतु राष्ट्रीय पहल का शुभारंभ किया गया, उसका क्या नाम है? निर्माण श्रमिकों के कौशल विकास हेतु। आंसर इसका राइट है ऑप्शन सी, निपुण। केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य और पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा निर्माण श्रमिकों के कौशल प्रशिक्षण हेतु निपुण नामक एक अभिनव परियोजना या पहल का शुभारंभ बीस जून दो हज़ार बाईस को किया गया है। इसका पूरा नाम हो जाएगा निपुण का National Initiative for Promoting Upskilling for Nirman Workers. इस पहल के लिए राष्ट्रीय कौशल विकास निगम लिमिटेड को कार्यान्वयन भागीदार बनाया गया है। कौशल राष्ट्रीय कौशल विकास निगम परियोजना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में देश की पहली निजी ट्रेन का शुभारंभ भारतीय रेलवे के कौन से जोन के द्वारा किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, दक्षिण रेलवे जोन। भारतीय रेलवे के दक्षिण जोन द्वारा भारत गौरव योजना के तहत पहली निजी तौर पर चलने वाली ट्रेन को चौदह जून दो हज़ार बाईस को हरी झंडी दिखाई गई है। इसके साथ ही रेलवे के इस जोन को भारत गौरव योजना के तहत भारतीय रेलवे में रजिस्टर्ड सर्विस प्रोवाइडर करने वाला पहला जोन होने का गौरव प्राप्त हुआ है। यानी दक्षिण जोन ने शुरू की है इस भारत गौरव योजना के तहत निजी तौर पर चलने वाली पहली ट्रेन। मुख्यमंत्री मुख्य जो मंत्री हैं इसके, रेल मंत्री हैं भारत के, उनका नाम है अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना शुरू की गई है? मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना, आंसर राइट इसका है ऑप्शन बी, राजस्थान।
राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस बजट में घोषित मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। इस योजना के तहत एक से आठ तक बच्चों को सप्ताह में दो दिन दूध उपलब्ध करवाया जाएगा, जिसमें एक से पाँच तक एक सौ पचास मिलीलीटर, छः से आठ तक दो सौ पचास मिलीलीटर दूध उपलब्ध करवाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय उद्यान के अंदर सामुदायिक वन संसाधन यानी सी एफ आर अधिकारों को मान्यता देने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा बना है? राइट आंसर इसका है ऑप्शन बी, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा बस्तर जिले के कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के भीतर एक गांव गुड़िया पदर में रहने वाले आदिवासियों को वन उपयोग हेतु नियम बनाने की शक्ति प्रदान करते हुए सामुदायिक वन संसाधन अधिकारियों को मान्यता दी गई है। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ अब ओडिशा के बाद दूसरा राज्य बन गया है जिसने राष्ट्रीय उद्यान के अंदर सामुदायिक वन संसाधन अधिकारियों को मान्यता दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को विस्तृत करते हुए कब तक के लिए लागू रखने की मंजूरी प्रदान की है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, दो हज़ार पच्चीस से छब्बीस तक के लिए। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को पांच वर्ष का विस्तार देते हुए दो हज़ार छब्बीस तक जारी रखने की मंजूरी प्रदान की है। भारत सरकार द्वारा ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में सूक्ष्म उद्योग उद्यमों की स्थापना के माध्यम से रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए वर्ष दो हज़ार आठ में प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम नामक एक क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय के तहत संचालित इस योजना का क्रियान्वयन खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किया जाता है। तो प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को दो हज़ार छब्बीस तक के लिए विस्तार कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में डाक विभाग ने पहली बार ड्रोन का उपयोग करके एक मेल डिलीवर किया है? उस राज्य का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, गुजरात। भारतीय डाक विभाग ने पहली बार पायलट प्रोजेक्ट के तहत आधे घंटे से कम समय में छियालीस किलोमीटर की हवाई दूरी तय कर गुजरात के कच्छ जिले में ड्रोन की मदद से एक दवा का पार्सल पहुंचाया। केंद्रीय संचार मंत्रालय के मार्गदर्शन में डाक को कच्छ जिले के भुज तालुका के हबे गांव से कच्छ के भुज तालुका के हबे गांव से लेकर भचाऊ तालुका के नेर गांव तक पहुंचाया गया था। नेर गांव तक, यानी कि हबे गांव से लेकर नेर नेर गांव तक। तालुका की बात करें तो भुज तालुका से लेकर भचाऊ तालुका था और कच्छ जिले में गुजरात के। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस सार्वजनिक उपक्रम ने जैव विविधता नीति दो हज़ार बाईस जारी की है? बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी दो हज़ार बाईस किस सार्वजनिक उपक्रम के द्वारा? आंसर राइट है इसका ऑप्शन डी, भारत राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड यानी N T P C L.
हाल ही में भारत के सबसे बड़े एकीकृत ऊर्जा उत्पादक राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड ने जैव विविधता के संरक्षण एवं उसे पूर्व स्तर पर लाने के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण एवं मार्गदर्शक सिद्धांत स्थापित करने हेतु नवीनीकृत जैव विविधता नीति दो हज़ार बाईस जारी की है। इससे पहले एन पी सी द्वारा एन पी सी द्वारा दो हज़ार अठारह में जैव विविधता नीति जारी करने वाला पहला सार्वजनिक उपक्रम बना था। उसी वर्ष वह भारत व्यापार और जैव विविधता पहल का सदस्य भी बन गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच स्थायी सिंधु आयोग की एक सौ अठारहवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया था? स्थायी सिंधु आयोग, आंसर राइट इसका है option D, New Delhi. Indus commission. मई दो हज़ार बाईस में भारत और पाकिस्तान के बीच स्थायी सिंधु आयोग की एक सौ अठारहवीं बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। आयोग ने सिंधु नदी जल संधि के अंतर्गत द्विपक्षीय विचार विमर्श के माध्यम से वार्ता हुई थी। बैठक में यह सहमति भी हुई है कि आयोग की जो अगली आगामी बैठक जो होगी वह पाकिस्तान में होगी। सिंधु जल संधि उन्नीस सौ साठ के अनुच्छेद आठ के अंतर्गत इस संधि के क्रियान्वयन हेतु एक, एक स्थायी सिंधु आयोग के गठन का प्रधान प्रावधान भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? फूलों की घाटी, राइट आंसर इसका है ऑप्शन ए, उत्तराखंड। जून दो हज़ार बाईस को विश्व प्रसिद्ध धरोहर स्थल एवं राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड की फूलों की घाटी को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान उच्च तुंगता वाले पश्चिम हिमालय क्षेत्र में अवस्थित है। उन्नीस सौ अट्ठासी को यूनेस्को ने इस घाटी को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। इस राष्ट्रीय उद्यान क्षेत्र में अल्पाइन फूलों व सुंदर घास के मैदान भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किस देश का नाम बदलने के अनुरोध को स्वीकार कर लिया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, तुर्की। संयुक्त राष्ट्र ने तुर्की का नाम बदलने के अनुरोध को स्वीकार कर लिया है। संयुक्त राष्ट्र में अब तुर्की का नाम तुर्कीये, यानी कि जो टर्की था, पहले तुर्की था, उसको अब तुर्कीये नाम से बुलाया जाएगा। तुर्की के राष्ट्रपति रेचप तैयप एर्दोगन ने तुर्की का नाम बदलने का फैसला लिया है। तुर्की नाम से देश ऐतिहासिक रूप से जुड़ा हुआ है, जो तुर्की संस्कृति और सभ्यता का प्रतिनिधित्व करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पाँच जून दो हज़ार बाईस को एक वैश्विक पहल शुरू की गई है, लाइफ जिसका नाम है, उसमें ई किसको दर्शाता है? उस पहल के अंदर जो ई है वो किसको दर्शाता है? अर्थ, एजुकेशन, इलेक्ट्रिसिटी या फिर एनवायरनमेंट? राइट आंसर इसका है ऑप्शन डी, एनवायरनमेंट। पाँच जून यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पर्यावरण के लिए जीवन शैली आंदोलन यानी life style for the environment पहल की शुरुआत की है। इस पहल का विचार भारत द्वारा वर्ष उन्नीस वर्ष दो हज़ार इक्कीस में ग्लासगो में छब्बीसवें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के दौरान प्रस्तुत किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है, यह मिसाइल है। राइट आंसर इसका है ऑप्शन ए, सतह से सतह मार करने वाली, सरफेस टू सरफेस यहाँ पर ये मिसाइल है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। हाल ही में जून दो हज़ार बाईस में डी आर डी ओ ने परमाणु हमले में सक्षम अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। यह परीक्षण ओडिशा के ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया था। सतह से सतह मार करने वाली यह मिसाइल चार हज़ार किलोमीटर तक प्रहार करने में सक्षम है। तो हमको एक तो याद रखना है कि कितने किलोमीटर इसकी रेंज है, चार हज़ार किलोमीटर है और अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल है। इसका परीक्षण ओडिशा के ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने रिकॉर्ड एक सौ पाँच घंटे में तैंतीस मिनट में कितने किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण कर Guinness Book of World Records में नाम दर्ज करवाया है? कितने किलोमीटर लंबी सड़क बनाई थी? तो आंसर इसका है पचहत्तर किलोमीटर। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। N H A I National Highway Authority of India या भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने रिकॉर्ड एक सौ पाँच घंटे तैंतीस मिनट में पचहत्तर किलोमीटर लंबी बिटुमिनस बिटुमिनस कंक्रीट रोड का निर्माण कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करवाया है। महाराष्ट्र के पश्चिम विदर्भ में अमरावती और अकोला के बीच N H fifty three section पर सिंगल लेन की यह परियोजना आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत पूरी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जगह पर खीर भवानी मेले का आयोजन किया गया है? खीर भवानी मेला, तो आंसर इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर सी राइट है, जम्मू कश्मीर। आठ जून दो हज़ार बाईस को भारत के केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में गांदरबल जिले के तुल मुला गांव में दो वर्ष के बाद वार्षिक खीर भवानी मेले का आयोजन किया गया। यह त्यौहार हिंदू तीर्थयात्रियों के साथ साथ कश्मीरी पंडितों द्वारा गांदरबल जिले के प्रसिद्ध रा, रागिणा देवी मंदिर में, जिन्हें खीर भवानी के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पर इसका आयोजन किया गया था। यह त्यौहार हिंदू कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ अष्टमी के दिन मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सी I S S app का शुभारंभ किसने किया है? C I S S app application है, तो इसका आंसर हो जाएगा राइट ऑप्शन डी राइट होगा इसका। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग N C P C R के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने सी I S S application का शुभारंभ किया है। इसका पूरा नाम हो जाएगा चिल्ड्रंस इन स्ट्रीट सिचुएशंस। इसकी जरूरत सड़क पर रहने वाले बच्चों के पुनर्वास के प्रक्रिया में सहायता करने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा दा विंची मिशन का संबंध किससे है? Da Vinci mission, answer right इसका है ऑप्शन बी नासा।
नासा द्वारा दा विंची मिशन नामक एक मिशन लॉन्च किया जा रहा है। इसका अर्थ है deep atmosphere Venus investigation of noble gases chemistry and imaging mission. यह मिशन वर्ष दो हज़ार उनतीस में शुक्र ग्रह के निकट उड़ान भरने और इसके कठोर वातावरण का अध्ययन करने से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, जुलाई दो हज़ार बाईस में आयोजित होने वाले चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का शुभंकर क्या है? आंसर राइट है इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, थम्बी। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इस शुभंकर को, जिसको मैस्कट कहते हैं। जून दो हज़ार बाईस में तमिलनाडु के सी एम एम के स्टालिन ने चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के लिए लोगो और शुभंकर का शुभंकर का अनावरण किया था। स्टालिन ने आधिकारिक लोगो और शुभंकर थम्बी, जिसे तमिल में छोटा भाई कहते हैं, के नाम से जारी किया है। यह शुभंकर तमिल अभिवादन वणक्कम को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने विभिन्न पुरस्कारों की नामांकन प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया है? आंसर इसका राइट है ऑप्शन ए, राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल, नेशनल अवार्ड पोर्टल। नौ जून दो हज़ार बाईस को केंद्र सरकार ने विभिन्न मंत्रालयों, विभागों और एजेंसियों के विभिन्न पुरस्कारों की नामांकन प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने, जन भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल की शुरुआत की है। राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल यानी नेशनल अवार्ड पोर्टल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए विश्व का पहला राइट टू रिपेयर कानून पारित किया गया है? Right to repair. Answer right है ऑप्शन डी, अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क विधानमंडल ने डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए विश्व का पहला राइट टू रिपेयर कानून पारित किया है। अपने खरीदे गए उत्पादों की मरम्मत, नवीनीकरण के लिए ग्राहकों के अधिकारों की रक्षा के लिए सरकार के दबाव के बाद फेयर रिपेयर एक्ट अधिनियमित किया गया है अमेरिका में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश भांग को वैध बनाने वाला पहला एशियाई देश बन गया है, यानी लीगल कर दिया गया वहां पर भांग को, किस एशियाई देश में? आंसर राइट है इसका यहाँ पर ऑप्शन डी, थाईलैंड। थाईलैंड में अब भांग यानी मरजुआना रखना और उसकी खेती करना अपराध की श्रेणी में नहीं माना जाएगा, क्योंकि हाल ही में वहां की सरकार ने इसे वैध घोषित कर दिया है। हालांकि सार्वजनिक तौर पर धूम्रपान के रूप में इसका उपयोग अभी भी वर्जित है। अगला क्वेश्चन है, जून दो हज़ार बाईस में किसने विश्व के दूसरे सबसे लंबे समय तक राजगद्दी संभालने का रिकॉर्ड बनाया है? तो आंसर इसका राइट है ऑप्शन सी, एलिजाबेथ द्वितीय टू।
जून दो हज़ार बाईस में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने थाईलैंड के राजा को पछाड़कर फ्रांस के लुई फोर्टीन के बाद इतिहास में विश्व के दूसरे सबसे लंबे समय तक राजगद्दी संभालने का रिकॉर्ड बनाया है। राष्ट्र सेवा को सत्तर वर्ष पूर्ण होने पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। विश्व में सर्वाधिक लंबे समय तक शासन का रिकॉर्ड का है वो थाईलैंड के राजा भूमिबल अदुल्यादेज, जो बहत्तर वर्ष एक सौ दस दिन है उनके पास है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी सिपरी ईयरबुक दो हज़ार बाईस रिपोर्ट के अनुसार किस देश में सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार हैं? तो इसका आंसर है वो ऑप्शन ए राइट है, रूस। रूस के पास सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार हैं, पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर। सिपरी यानी कि Stockholm International Peace Research Institute के द्वारा सिपरी ईयरबुक दो हज़ार बाईस जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक परमाणु हथियार हैं वो रूस के पास हैं पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर, अमेरिका के पास हैं पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस, यानी दूसरे स्थान पर अमेरिका है। अगला क्वेश्चन है, इसी रिपोर्ट से अनुसार के जुड़ा हुआ है, सिपरी ईयरबुक दो हज़ार बाईस रिपोर्ट के अनुसार भारत कौन से स्थान पर है परमाणु हथियार रखने के मामले में? तो उसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा डी, सातवें स्थान पर है। भारत के पास एक सौ साठ परमाणु हथियार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च हुई अग्निपथ योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? चार ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं, कौन सा जो कथन है वो अग्निपथ योजना से संबंधित नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी होगा, यानी कि जो तीन ऑप्शन है बाकी वो सही है। चौदह जून दो हज़ार बाईस को केंद्र सरकार ने इसे लॉन्च किया है। भर्ती के लिए न्यूनतम आयु जो है वो सत्रह पॉइंट पाँच से लेकर इक्कीस वर्ष के बीच रहेगी। चार वर्ष की अवधि में पचहत्तर परसेंट जो अग्निवीर होंगे उनको मुक्त कर दिया जाएगा और पच्चीस परसेंट को आगे रखा जाएगा। जबकि इसमें जो तीन वर्ष की अवधि के लिए सेना में चयन होगा ये गलत है, जबकि इसमें चार वर्ष की अवधि के लिए सेना में चयन किया जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, अग्निपथ योजना को चौदह जून दो हज़ार बाईस को लॉन्च किया गया था। इनके चुने गए युवाओं को अग्निवीर कहा जाएगा। इस योजना के तहत युवा चार वर्ष की अवधि के लिए सेना में शामिल होंगे। चार वर्ष के बाद पचहत्तर प्रतिशत सैनिकों को ड्यूटी से मुक्त कर दिया जाएगा। चार वर्ष के बाद अग्निवीरों को ग्यारह पॉइंट इकहत्तर लाख रुपए का पैकेज दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में सुजल योजना की शुरुआत की गई है? सुजल योजना, राइट आंसर है ऑप्शन बी हरियाणा। जून दो हज़ार बाईस में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अपने सरकार निवास संत कबीर कुटीर में प्रदेश के लिए सुजल योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत कार्यालय में बैठकर अधिकारी जल प्रबंधन कर सकेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आसियान देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस देश ने की है? आसियान देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक, आंसर राइट है ऑप्शन ए भारत।
जून में पहली बार भारत ने आसियान देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की है। इसके साथ ही दिल्ली डायलॉग के बारहवें संस्करण का भी आयोजन किया गया है। भारत की ओर से विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने इस बैठक में भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन किया है? संत तुकाराम शिला मंदिर, आंसर ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, देहू पुणे। चौदह जून को पीएम मोदी ने महाराष्ट्र के पुणे जिले के शहर देहू में संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन किया है। शिला मंदिर एक पत्थर के स्लैब को समर्पित एक मंदिर है जिस पर तुकाराम ने तेरह दिनों तक ध्यान किया था। यह चट्टान पवित्र और वरकरी संप्रदाय के लिए एक तीर्थ स्थल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन बन गया है? Largest oil supplier country for India. Answer right है ऑप्शन डी, इराक। रूस और यूक्रेन के युद्ध के बावजूद भारत रूस के साथ तेल आयात लगातार बढ़ा रहा है और इराक के बाद अब रूस भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया है। इराक, रूस जो है वो दूसरे नंबर पर आ गया और पहले स्थान पर है यहाँ पर इराक। बीते महीने में रूस ने सऊदी अरब को पीछे छोड़कर भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बना है रूस। इसके अलावा अमेरिका और चीन के बाद भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता देश है। अगला क्वेश्चन है, भारत गौरव योजना के तहत भारत की पहली निजी ट्रेन कहां संचालित की गई है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, कोयम्बटूर से साईनगर के लिए। जून दो हज़ार बाईस में भारत गौरव योजना के तहत भारत की पहली निजी ट्रेन कोयम्बटूर उत्तर तमिलनाडु से साईनगर शिरडी महाराष्ट्र के लिए शुरू की गई है। दक्षिण रेल सेलम के मंडल प्रबंधक गौतम श्रीनिवास ने हरी झंडी दिखाकर इस ट्रेन को रवाना किया था। इसके साथ ही भारतीय रेलवे ने अब तीसरा अनुभाग जो कि पर्यटन है उसको स्थापित कर दिया है। इससे पहले सिर्फ यात्री अनुभाग और माल अनुभाग हुआ करते थे, अब तीसरा बन गया है इसमें पर्यटन प्रभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय प्रेस परिषद यानी कि press council of India P C I के अध्यक्ष पद के लिए किसे चुना गया है? राइट आंसर ऑप्शन ए होगा रंजना प्रकाश देसाई। स्क्रीन पर आप उनका फोटो देख सकते हैं, रंजना प्रकाश देसाई। उच्चतम न्यायालय की पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई को भारतीय प्रेस परिषद का बतौर अध्यक्ष उनको चुना गया है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला और भारतीय प्रेस परिषद सदस्य प्रकाश दुबे की एक समिति ने पीसीआई अध्यक्ष के रूप में न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई को नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल पीस इंडेक्स यानी कि वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार बाईस जारी किया गया है, इसमें पहले स्थान पर कौन सा देश है? वैश्विक शांति सूचकांक, आंसर राइट है ऑप्शन ए आइसलैंड।
जून बाईस में Institute for Economics and Peace Research के द्वारा वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार बाईस जारी किया गया है और इस सूची में पहले स्थान पर है आइसलैंड, सबसे शांतिपूर्ण देश के रूप में, जबकि सबसे अशांतिपूर्ण देशों की सूची में सबसे नीचे स्थान पर है एक सौ तिरसठवें स्थान पर अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार बाईस में भारत का क्या स्थान है? पहले स्थान पर आइसलैंड है, जबकि यहाँ पर भारत का क्या स्थान है इस सूचकांक में? आंसर राइट है ऑप्शन बी एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस। जून दो हज़ार बाईस में जारी वैश्विक शांति सूचकांक दो हज़ार बाईस में पहले स्थान पर आइसलैंड है, जबकि भारत का स्थान यहाँ पर एक सौ पैंतीसवां स्थान है। गत वर्ष दो हज़ार इक्कीस में भारत एक सौ अड़तीसवें स्थान पर था। तीन स्थान के भारत ने इसमें सुधार किया है, जबकि सबसे शांतिपूर्ण देशों की सूची में सबसे नीचे है अफगानिस्तान एक सौ तिरसठवें नंबर पर। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ स्थापित किया गया है? Dark sky reserve, answer right है ऑप्शन ए लद्दाख। लद्दाख के हानले में चांगथांग वन्यजीव अभ्यारण्य का एक हिस्सा भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व बनने के लिए तैयार है। यह एक संरक्षित क्षेत्र है जो सभी रूपों में प्रकाश प्रदूषण को कम करने या समाप्त करने के लिए रात्रि संरक्षण के लिए प्रतिबद्ध है। अगला क्वेश्चन, फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप दो हज़ार बाईस का आयोजन किस देश में किया जाएगा? आंसर राइट है ऑप्शन सी भारत में। फीफा ने अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप दो हज़ार बाईस के कार्यक्रम को हाल ही में घोषणा कर दी है, जारी कर दिया है, जिसका आयोजन भारत में होना है। टूर्नामेंट का फाइनल मैच नवी मुंबई के डी वाई पाटिल स्टेडियम में तीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को खेला जाएगा। इसका आयोजन नवंबर दो हज़ार बाईस में होना था, जिसे कोविड के चलते रद्द कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में स्थित खोसगुल झील राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व के नेटवर्क में शामिल किया गया है? आंसर राइट है मंगोलिया। मंगोलिया के खोसगुल झील राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को के द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया हाल ही में। खोसगुल झील यह मंगोलिया के मीठे पानी के स्रोत का का एक प्रतिशत है, वहाँ की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ऑपरेशन संकल्प ऑपरेशन संकल्प किस सशस्त्र बल से संबंधित है? आंसर राइट है ऑप्शन सी भारतीय नौसेना। वर्तमान में भारतीय नौसेना का stealth frigate I N S Talwar Bharat के समुद्री हितों की सुरक्षा के उद्देश्य से खाड़ी देश क्षेत्र में भारतीय नौसेना की उपस्थिति में लगातार तीसरे वर्ष ऑपरेशन संकल्प के लिए तैयार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैनार पक्षी गांव जिसको हाल ही में आर्द्र भूमि के रूप में अधिसूचित किया जाना तय हुआ है, यह किस राज्य में स्थित है? मैनार पक्षी गांव, Menar bird village. Answer right है ऑप्शन डी राजस्थान।
पक्षी गांव के रूप में मान्यता प्राप्त उदयपुर जिले के मेनार गांव को राजस्थान की नई आर्द्र भूमि के रूप में अधिसूचित किया जाना तय हुआ है। इससे मेवाड़ क्षेत्र के इस ग्रामीण क्षेत्र को रामसर स्थल का दर्जा मिलने का मार्ग अब जो प्रशस्त हो गया है। अभी इसकी घोषणा की गई है, औपचारिक रूप से इसके जो जो अधिसूचना जारी होगी वो अभी तक नहीं हुई है। इससे पूर्व कुल रामसर स्थल कितने अधिसूचित हैं? उनचास, फोर्टी नाइन रामसर साइट्स अभी तक भारत में अधिसूचित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्म पुल का उद्घाटन किया गया है, यह किस देश में स्थित है? पद्म पुल, आंसर राइट है ऑप्शन सी बांग्लादेश। जून दो हज़ार बाईस को बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने लंबे समय से प्रतीक्षित पद्म पुल का उद्घाटन किया। यह इस देश का सबसे लंबा पुल है जो पूरी तरह से बांग्लादेश सरकार के द्वारा वित्त पोषित है। छह पॉइंट एक पाँच किलोमीटर लंबा रोड रेल फोर लेन पुल पद्म नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा का आयोजन कहां पर किया गया है? छब्बीस सिंधु दर्शन यात्रा, आंसर राइट है ऑप्शन डी लद्दाख। केंद्र शासित क्षेत्र लद्दाख के लेह में छब्बीस जून को छब्बीसवीं दर्शन यात्रा का आयोजन किया गया था। भारत सरकार ने छब्बीसवीं सिंधु यात्रा दर्शन यात्रा के अवसर पर विशेष स्मारक डाक टिकट भी जारी किया है। लेह शहर से लगभग आठ किलोमीटर दूर शेह मनाला में सिंधु नदी के तट पर आयोजित होने वाला इस महोत्सव में प्रतिवर्ष कई हजारों पर्यटक यहाँ पर शामिल होते हैं। तो सिंधु दर्शन यात्रा लद्दाख के लेह में आयोजित इसका किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर बीसवें लोक मेले और तेरहवें कृषि मेले का उद्घाटन किया गया था? दोनों का एक साथ ही एक जगह पर। आंसर राइट है ऑप्शन ए ओडिशा। जून दो हज़ार बाईस में जनजातीय मामलों और जल शक्ति राज्य मंत्री विश्वेश्वर टुडू ने ओडिशा के पुरी में बीसवें लोक मेले, राष्ट्रीय आदिवासी लोकगीत और नृत्य उत्सव जिसे कहते हैं, और तेरहवें कृषि मेले का उद्घाटन किया है ओडिशा के पुरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की महिला कुश्ती टीम ने अंडर सेवनटीन एशियाई चैंपियनशिप का खिताब जीता है? महिला कुश्ती टीम अंडर सेवनटीन, आंसर right है इसका ऑप्शन ए भारत। जून दो हज़ार बाईस में भारत की महिला कुश्ती टीम ने किर्गिस्तान के बिश्केक में अंडर सेवनटीन एशियाई चैंपियनशिप का खिताब जीता है, जिसमें भारत ने आठ स्वर्ण, एक रजत, एक कांस्य पदक के साथ शीर्ष पर रहा। वहीं दूसरे स्थान पर जापान रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिकों ने कहां पर विश्व के सबसे बड़े जीवाणु की खोज की है? World's largest bacterium. Answer right है ऑप्शन ए कैरेबियन द्वीप समूह, कैरेबियन आइलैंड। वैज्ञानिकों ने कैरेबियन मैंग्रोव दलदल में विश्व के सबसे बड़े जीवाणु की खोज की है। यह जीवाणु द्वीप समूह के ग्वाडेलोपे मैंग्रोव में पाया गया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जून दो हज़ार बाईस में जी सेवन के अड़तालीसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया था? जी सेवन की अड़तालीस समिट कहां पर इसका आयोजन किया गया था? तो आंसर राइट है ऑप्शन सी, जर्मनी। जून दो हज़ार बाईस में पीएम मोदी ने जी सेवन के अड़तालीसवें शिखर सम्मेलन में भाग लिया। जी सेवन के अड़तालीसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन जर्मनी में किया गया था। पीएम नरेंद्र मोदी ने दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति तथा जर्मन चांसलर के साथ द्विपक्षीय बैठकें भी की थी इसके साथ। तो जी सेवन के अड़तालीसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन जर्मनी में किया गया था। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये ghatna chakra current affair magazine का ये जो MCQ वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चैनल पर नए हो तो। पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें जहां सारे पीडीएफ के लिंक आपको अवेलेबल मिलेंगे। इसके अलावा हमारा इंस्टा मोजो पर पीडीएफ परचेज स्टोर है जिस पर आप पिछले दो तीन वर्षों के किसी भी महीने की पीडीएफ को जाके परचेज करके चैनल को हेल्प कर सकते हैं। इसके अलावा पीडीएफ के अंत में हमने कुछ लिंक भी आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, इस लिंक पर आप डायरेक्ट जाके भी इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। धन्यवाद।